खच्चरों का दिमाग। शेर और लोमड़ी एक साथ शिकार करने गए। लोमड़ी की सलाह पर शेर ने खच्चर को एक संदेश भेजा, जिसमें उनके दो परिवारों के बीच एक गठबंधन बनाने का प्रस्ताव रखा गया था। शाही गठबंधन की संभावना से बहुत खुश होकर खच्चर बैठक की जगह पर आया। लेकिन जब वह वहां आया तो शेर ने खच्चर पर झपट्टा मारा और लोमड़ी से कहा, यहाँ आज के लिए हमारा रात का खाना है। जब मैं जाता हूँ और झपकी लेता हूँ तो आप इसे देखते हैं और आप मेरे शिकार को छूने की हिम्मत नहीं करते। शेर चला गया और लोमड़ी प्रतीक्षा करने लगी, लेकिन यह देखकर कि उसका मालिक वापस नहीं आया, उसने खच्चर का दिमाग निकालने का साहस किया और उन्हें खा गया। जब शेर वापस आया तो उसने जल्द ही दिमाग की अनुपस्थिति को देखा और लोमड़ी से भयानक आवाज में पूछा, तुमने दिमाग के साथ क्या किया है? दिमाग, महामहिम। उसके पास कुछ भी नहीं था, या वह कभी भी आपके जाल में नहीं फंसा होता। कहानी की शिक्षा है। बुद्धि के पास तैयार उत्तर है।